Hello everyone, welcome back to my channel 777 Soul Tarot में आपका बहुत बहुत स्वागत है। कैसे हैं आप सब? आई होप कि आप सभी अच्छे हैं, खुश हैं और अपनी लाइफ में भी आगे बढ़ रहे हैं। तो अभी मैं जो reading करने वाली हूँ आप सभी लोगों के लिए, जानेंगे ट्विन फ्लेम और सोलमेट कनेक्शन में अभी चल क्या रहा है। लाइक like अगर आपका कोई स्पिरिचुअल कनेक्शन है, किसी के साथ आप डिवाइन कनेक्शन फील करते हो, तो ये reading आपके लिए है। और जानेंगे कि इसमें आप दोनों की एनर्जी अभी क्या है और कोई चैलेंज है आप दोनों की साइड से तो वो क्या हो सकता है, दोनों एक दूसरे के बारे में क्या सोच रहे हो और आगे क्या होने वाला है, ये सारी बातें जानेंगे। तो जल्दी से reading को स्टार्ट कर लेते हैं बिना देर करें। लेकिन शुरू करने से पहले हमेशा की तरह ही मैं बता दूँ कि ये general reading है, तो हो सकता है सभी के साथ रेजोनेट हो, हो सकता है ना हो। So please keep an open mind and ये reading timeless है, तो जब भी यहाँ पहुँच रहे हो देख लो, हो सकता है आपके साथ मैच कर जाए, आपको हेल्प हो जाए यहाँ से। और अगर आपको अपने लिए personal reading बुक कराना है तो उसका भी ऑप्शन है। इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मेरा Instagram आईडी का लिंक मिल जाएगा, वहाँ जाकर आप मेरे को डीएम कर सकते हैं अपना reading बुक कराने के लिए। प्राइजेस और डिटेल्स सब कुछ डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेंशन है। चलिए अब स्टार्ट करते हैं। ये आपकी साइड से कार्ड है सेवन ऑफ पेंटिकल्स, और यहाँ से ये आपके पार्टनर के लिए कार्ड है, ठीक है। तो चलो साथ साथ बताती हुई मैं चलती हूँ आपको। अर्थ और वाटर एनर्जी है, यानी कि प्रोफेशन और इमोशंस दोनों आपस में एक तरीके से कह सकते हैं हम फाइट हो रहा है इनके बीच में, ठीक है। लाइक सेवन ऑफ पेंटिकल्स आपकी साइड से कार्ड है, आप बहुत वेट कर रहे हो पूरा दिन, या पूरा दिन आप सोचते हो कि आपके पर्सन की तरफ से रिस्पॉन्स मिलेगा। मैं सिर्फ और सिर्फ कनेक्शन की बात कर रही हूँ यहाँ पर, ठीक है। आपके कनेक्शन में क्या हो रहा है, ओवरऑल लाइफ में क्या हो रहा है, उसका कार्ड हम देख लेंगे अभी। तो यहाँ पर मैं देख रही हूँ कि आप काफ़ी ज़्यादा वेट कर रहे हो, बहुत ज़्यादा वेट कर रहे हो। वेट करते करते अगर आप कांटेक्ट करने की कोशिश भी कर रहे हो तो मुझे आपके पार्टनर की तरफ से रिस्पॉन्स आता हुआ नहीं दिख रहा है। कहीं ना कहीं आप देखो सैड एनर्जी में बैठे हुए हैं और इन अभी आपकी तरफ इनका पूरा ध्यान नहीं जा रहा है। सामने तीन कप्स रखे हुए हैं, इसका मतलब है कि अभी आ, उतने खुश नहीं हैं, लेकिन फिर भी आपको ना देखते हुए अभी नज़र सिर्फ इन तीन कप्स पर है। तो यानी कि आप जिस तरीके से वेट कर रहे हो या एफर्ट्स लगाने की कोशिश कर रहे हो, तो भी ये इंसान अभी रिस्पॉन्स नहीं कर रहा है आपको ठीक तरीके से। देखो ऐसे में होता क्या है, अब ये इंसान खुश नहीं है और आपके कप को इग्नोर करके इन तीन कप्स को देख रहा है। इसका मतलब है कि इसके पास दूसरे काम हो सकते हैं या फिर कोई थर्ड पार्टी सिचुएशन है। अब थर्ड पार्टी सिचुएशन हर किसी के कनेक्शन में अलग अलग होगी। अब आप देखो क्या है यहाँ पर रियलिटी आपके कनेक्शन की, बिकॉज ये थ्री कप्स अलग अलग कैटेगरी हो सकती है, वर्क हो सकता है, पर्सनल लाइफ हो सकती है, हेल्थ हो सकती है, बहुत तरह के सिनेरियोज हो सकते हैं और हो सकता है थर्ड पार्टी भी हो। अब वो आप देखो आपके कनेक्शन में क्या चीज़ है, क्योंकि हर किसी को हर किसी के कनेक्शन के बारे में बहुत अच्छे से पता होता है, ठीक है। लेकिन आप मुझे इस टाइम वेट करते हुए दिख रहे हो और थोड़े से परेशान भी दिख रहे हो। ओवरऑल लाइफ में आपके लिए आया है क्वीन ऑफ सोर्ड्स का कार्ड, इनकी तरफ से है टू ऑफ सोर्ड्स का कार्ड। देखो आपको काफ़ी क्लियरिटी है कैसे आगे बढ़ना है, क्या लाइफ में करना है, ठीक है। You have plans for your future, ठीक है। लेकिन इनको अभी डाउट वाली सिचुएशन में, दैट इज़ वाई ये कंफ्यूज हो रहे हैं, पजल हो रहे हैं और आपको, आपको नहीं देख रहे हैं, आपको इग्नोर कर रहे हैं, बिकॉज इनकी देखो मेंटल सिचुएशन भी थोड़ी ठीक नहीं है। Mental situation in the sense उनको क्लियरिटी नहीं है फ्यूचर में क्या एक्शन लेना है या इनको कैसा आउटपुट मिल सकता है इनके एक्शन के बिहाफ पर, ठीक है। तो दैट इज़ वाई कंफ्यूजन वाली सिचुएशन में है, तो इसीलिए भी आपको वेट करना पड़ रहा है। Wait a second, <laughs> wait a second, okay, we have death card और यहाँ से है थ्री ऑफ वॉन्ड्स कार्ड। देखो आप हमेशा जब भी कभी भी इस तरह के इश्यूज आते हैं आपके कनेक्शन में, तो आप यही सोचते हो कि एक सेकेंड, आप यही सोचते हो कि ठीक है ये एक ट्रांसफॉर्मेशन हो सकता है, ये मेरे चाक्रास को बैलेंस करने के लिए एक सिचुएशन हो सकती है। तो और आप ट्रांसफॉर्मेशन के बारे में सोचते हो, खुद के इमोशंस को, खुद की फीलिंग्स को कंट्रोल करने की कोशिश करते हो और आपको लगता है कि चलो ये एक टफ फेज था, ये एंड हो जाएगा, इस तरीके से आपका थोड़ा पॉजिटिव थिंकिंग है। लेकिन इस टाइम आपको थोड़ा डर ये भी है कि कहीं ये कनेक्शन तो ख़त्म नहीं हो जाएगा, इस तरह का डर आपके अंदर भी आ रहा है। आपकी हीलिंग प्रोसेस सही जा रही है, लेकिन ये ओवर थिंकिंग की वजह से डेथ कार्ड यहाँ पर है। और ये जो इंसान है, भले ही ये कंफ्यूज्ड है, भले ही ये थोड़े इश्यूज में फंसा हुआ है, दैट इज़ वाई ये आपको नहीं देख रहा, बट इसका पूरा फोकस है कि ये चीज़ों को क्लियर करे अपनी लाइफ में, ठीक है, क्लियर करता हुआ चले या ठीक है जो भी है लड़का लड़की, और एक अच्छे पॉइंट पर जाकर पहुँचे, एक अच्छे लेवल पर पहुँचे। तो एक तरीके से हम कह सकते हैं, देखो आपके पास अच्छी स्ट्रेटजी है, अच्छी स्ट्रेटजी होने के बाद भी आपके पास डाउट्स हैं, इनके पास इनको क्लैरिटी नहीं है, लेकिन फिर भी ये पॉजिटिव है, लेकिन ये अभी आपको इग्नोर कर रहे हैं। ये चीज़ यहाँ पर आई है। आप क्या सोच रहे हो इस कनेक्शन के लिए? ओके, और ये पर्सन क्या सोच रहे हैं? ओके, आपको थोड़ा बर्डन लगने लग गया है अब। आपको लगता है कि अ, अ, सारे अ, जो भी है प्रॉब्लम्स इस कनेक्शन में आप ही को देखनी पड़ती है और आप बहुत ज़्यादा इस टाइम थोड़े से इरिटेट भी हो गए हो बिकॉज ऑफ दिस एनर्जी। लेकिन देखो आपके पर्सन जल्दी सारी चीज़ें ठीक कर कर एक न्यू बिगिनिंग लेकर आएंगे इस कनेक्शन में। फिर भी ये पॉजिटिव है। मैं आपके पास अच्छी स्ट्रेटजी सब कुछ पता होने के बाद भी आप इरिटेट हो रहे हो या फिर आपको खतरा सा लग रहा है कि कहीं ये कनेक्शन ख़त्म ना हो जाए, तो इस तरह की ओवर थिंकिंग करने से क्या होगा? नेगेटिविटी आएगी। आपका स्पिरिचुअल कनेक्शन है तो इतना तो ट्रस्ट होना चाहिए ना आपको कि सब अच्छा हो जाएगा एट द एंड। अब देखते हैं कोई चैलेंज अगर है इस कनेक्शन में तो वो क्या है। मैजिशियन। आप दोनों एक मैजिशियन की तरह बिहेव नहीं कर रहे हो इस कनेक्शन में, ठीक है। ये चैलेंज है आपको। देखो एक मैजिशियन बनना है। अगर कुछ चीज़ आपके अकॉर्डिंग नहीं हो रही है तो यूनिवर्स को इस तरह से दिखाना है अपने एक्शन के थ्रू कि यस आप बहुत वही कर रहे हो जिससे कि आपको आपका डिज़ायर्ड आउटकम मिलेगा, ठीक है। तो सिचुएशन को फेवर में कैसे लेकर आना है, कैसे मैनिफेस्ट करना है, क्या एक्शंस लेने हैं, आपको पता होना चाहिए, तभी जाके यहाँ पर सब कुछ अच्छा होगा आपकी लाइफ में। ये चैलेंज है आपके लिए कि आप एक मैजिशियन बनो। वर्थ वेटिंग फॉर। डिवाइन कह रहे हैं कि आप थोड़ा वेट करो, थोड़ा सा सिचुएशन को अपने फेवर में लाने की कोशिश करो, लेकिन वेट करो, आगे बहुत कुछ अच्छा होना है, ठीक है। आपको वेट करना पड़ेगा। आगे क्या होना है अब हम ये देख लेते हैं। आपको डिवाइन एंजल्स वेट करने के लिए फ्री योर सेल्फ, सबसे पहले तो फ्री करो इस इंसान की तरफ से जो भी टेंशन स्ट्रेस आपको आ रहा है उससे खुद को फ्री करो। ये एक तरीके का सच में एक ऐसा आपके लिए चांस है जिससे कि आप अपने आप को बहुत ज़्यादा हील कर लेंगे खुद को फ्री करके। Number one thing. Next action कुछ ऐसा होना चाहिए। एंड आपको, क्योंकि अगर आपने फ्री नहीं करा तो आपको लगेगा there is no enough attraction और chemistry in this connection. You feel like this.
ठीक है, तो अगर आप चाहते हो इंजॉय करना अपने पर्सन के साथ, तो सबसे पहले तो सारी नेगेटिविटी और इस पर्सन की तरफ से आई हुई कोई भी ऐसी वाइब जो आपको इरिटेट कर रही है, फ्री करो खुद को। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ये Next Action आपका होना चाहिए। ओके, चलिए अब कुछ मैसेजेस देखेंगे जो आपके पार्टनर आपको देना चाहते हैं। यहाँ से देखते हैं हम क्या कहेंगे। विजडम, थोड़ा विजडम, थोड़ी क्रिएटिविटी पर काम कीजिए। वो आपको अपने लाइफ में आगे बढ़ने के लिए और ज़्यादा अपनी स्किल्स को इम्प्रूव करने के लिए मोटिवेट कर रहे हैं और थोड़ा ये भी बोल रहे हैं कि सब्र रखो, वेट करो एंड डेस्टिनी पर ट्रस्ट करो और यूनिवर्स पे ट्रस्ट करो। परसवेरेंस, यस, बहुत ही अच्छे कार्ड्स हैं आपके लिए। तो ये यही बता रहे हैं, अपनी डेस्टिनी, अपने कनेक्शन और अपनी विजडम के साथ मैनिफेस्ट करो, आगे बढ़ो और यूनिवर्स पे ट्रस्ट करो, क्योंकि यूनिवर्स इस कनेक्शन में आप दोनों के साथ हैं। Okay, this is your reading guys. I hope कि ये रीडिंग आपके लिए हेल्पफुल रहेगी और आपको थोड़ा अच्छा लगा होगा। तो अभी के लिए बस इतना ही। Bye, take care.